हेलो स्टूडेंट्स, तो आज का हमारा क्वेश्चन है x plus one over x bracket whole square this is equals to three. And students हमें यहाँ पर इस एक्सप्रेशन की वैल्यू फाइंड करनी है x power ninety plus x power eighty four plus x power eighteen plus x power twelve plus one. तो देखिए स्टूडेंट्स, इस वाले एक्सप्रेशन की वैल्यू हम इसकी मदद से किस प्रकार से निकालेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, इस वाली प्रॉब्लम को हम किस प्रकार से सॉल्व करेंगे। स्टूडेंट्स यहाँ पर इस एक्सप्रेशन को ध्यान से देखिए, इसको x power ninety plus x power forty four, eighty four और x power eighteen plus x power twelve, इन दोनों एक्सप्रेशंस को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इस वाले एक्सप्रेशन में स्टूडेंट्स, इस वाले एक्सप्रेशन में x power eighty four common आ जाएगा। अगर मैं इस एक्सप्रेशन से x power eighty four common लेता हूँ तो यहाँ पर x power ninety है और x power eighty four common लेंगे तो हमारे पास आएगा यहाँ पर x power six and plus यहाँ x power eighty four common चला गया तो यहाँ पर आएगा वन। और इसी तरीके से इस एक्सप्रेशन को ध्यान से देखिए, इस एक्सप्रेशन में x power twelve common आ रहा है और अगर मैंने x power twelve common लिया तो x power eighteen है यहाँ पर, x power twelve common ले लिया, यानी यहाँ पर आएगा x power six plus x power twelve तो स्टूडेंट्स कॉमन आ गया तो यहाँ क्या आएगा वन और प्लस वन। अगर स्टूडेंट्स मुझे इस एक्सप्रेशन की वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो सबसे पहले मुझे x power six plus one की वैल्यू फाइंड आउट करनी होगी। तो हम यहाँ पर स्टूडेंट्स इसका यूज करते हुए, इसका यूज करते हुए हम सबसे पहले किसकी वैल्यू फाइंड करेंगे, हम वैल्यू फाइंड करेंगे x power six plus one की वैल्यू फाइंड करेंगे। और यहाँ पर आप इसको देखिए x plus one by x का होल स्क्वायर है लेफ्ट हैंड साइड में, तो आपको a plus B का होल स्क्वायर याद होगा। A plus B का होल स्क्वायर ये बराबर होता है a square plus b square plus two a b. अगर इस इक्वेशन में ये जो लेफ्ट हैंड साइड है, अगर मैं x के जगह पुट कर दूं a और वन बाय एक्स के जगह पुट कर दूं b, तो मेरे पास आएगा a plus b whole square this is equals to three. मेरे पास आएगा a plus b whole square this is equals to three. और आपको पता है a plus B का होल स्क्वायर बराबर होता है a square plus b square plus two a b. तो यहाँ आएगा हमारे पास a square plus b square plus two a b और ये बराबर हो जाएगा थ्री के। और a, a की वैल्यू किसके बराबर है, a की वैल्यू है थ्री के बराबर, सॉरी a की वैल्यू है x के बराबर, तो आएगा हमारे पास x square plus b, b किसके बराबर है, वन बाय एक्स के बराबर है, तो यहाँ आएगा हमारे पास वन बाय एक्स स्क्वायर हो जाएगा प्लस टू ए किसके बराबर है x और b किसके बराबर है वन बाय एक्स और ये बराबर हो जाएगा थ्री के। तो यहाँ पर हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड में आएगा x square plus one by x square plus इस x से ये x cancel हो जाएगा, हमारे पास आएगा two is equals to three.
इसके बाद मैं यहाँ पर सॉल्व कर रहा हूँ। यहाँ पर हमारे पास x square plus one by x square, जो ये प्लस का टू है, ये प्लस का टू अगर राइट हैंड साइड में आएगा तो माइनस का टू हो जाएगा, तो थ्री में से टू को माइनस करेंगे हमारे पास आएगा वन। और हमें relation x power six plus one का चाहिए। यहाँ पर हमारे पास x square plus one over x square is equals to one आ रहा है। अगर मैं इस इक्वेशन में दोनों तरफ एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दूं, दोनों तरफ मैंने किससे मल्टीप्लाई कर दिया, एक्स स्क्वायर से, तो इससे डेनोमिनेटर वाला पार्ट का जो है एक्स स्क्वायर हट जाएगा। एक्स स्क्वायर को मल्टीप्लाई करेंगे पहले तो हम इस एक्स स्क्वायर से, तो जब हम इस एक्स स्क्वायर को इस एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे हमारे पास आएगा एक्स की पावर फोर प्लस, जब इस एक्स स्क्वायर को वन ओवर एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, यहाँ आएगा हमारे पास वन और ये बराबर हो जाएगा एक्स स्क्वायर के। और ध्यान से देखिए जो प्लस का एक्स स्क्वायर अगर मैं इसको लेफ्ट हैंड साइड में लेकर के आऊँगा तो हमारे पास आएगा x power four minus x power two और प्लस का वन और ये बराबर हो जाएगा जीरो। पर हमारा ध्यान अब भी यहीं पर है कि x power six plus one इसकी वैल्यू क्या होगी। आप इसको ध्यान से देखिए, अगर मैं एक्स स्क्वायर को टी पुट करता हूं, एक्स स्क्वायर को मैंने टी पुट किया, एक्स स्क्वायर को मैंने टी पुट किया, तो अगर मैं दोनों तरफ स्क्वायर करता हूं तो एक्स की पावर फोर ये टी की पावर टू के बराबर होगा, यानी एक्स पावर फोर तो टी स्क्वायर के बराबर हो गया, माइनस एक्स स्क्वायर टी के बराबर है और प्लस वन ये बराबर होता है zero. Now left hand side को ध्यान से देखिए, यहां पर हमारे पास t square minus one, sorry t square minus t plus one is equals to zero. देखिए इसको ध्यान से, और आपको अगर एक algebra का आइडेंटिटी है a cube plus b cube, मैं यहां पर बताता हूं आपको, a cube plus b cube, a cube plus b cube की algebra का आइडेंटिटी क्या है, वो है a plus b multiplied by a square minus a b plus b square is, ये students a cube plus b cube की algebra का आइडेंटिटी है। अगर मैं ए के जगह, देखिए इसमें, अगर मैं ए के जगह टी और बी की जगह वन, ए के जगह तो टी पुट कर दूं और बी के जगह वन पुट कर दूं इस algebra का आइडेंटिटी में, तो लेफ्ट हैंड साइड में आएगा हमारे पास टी की पावर थ्री प्लस बी की जगह वन, तो वन की पावर थ्री बराबर ए के जगह टी, तो इधर आएगा हमारे पास टी प्लस वन और ए के जगह टी, तो यहाँ आएगा हमारे पास टी की पावर टू माइनस ए के जगह टी और बी के जगह वन प्लस बी को रिप्लेस करेंगे किससे, वन से, तो हमारे पास आएगा यहाँ पर टी प्लस वन ब्रैकेट, इधर आएगा हमारे पास t square minus t plus one. तो ध्यान से देखिए इसको, यहाँ पर हमारे पास t plus one multiply by t square minus t plus one और ये बराबर है t की पावर थ्री प्लस वन के। अब इसको ध्यान से देखिए, यहाँ पर t square minus t plus one है हमारे पास। अगर मैं दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर देता हूँ, और दोनों तरफ मल्टीप्लाई किससे करेंगे, देखिए दोनों तरफ मल्टीप्लाई करेंगे हम t प्लस वन से, तो मैं दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर रहा हूँ t प्लस वन से, तो लेफ्ट हैंड साइड में आएगा हमारे पास t plus one is multiplied by t square minus t plus one और ये बराबर होगा जीरो को अगर मैं t प्लस वन से मल्टीप्लाई करूंगा तो स्टूडेंट्स लेफ्ट हैंड साइड में हमारे पास जीरो ही आएगा, तो मैं लेफ्ट हैंड साइड में जीरो ही लिख देता हूँ। तो लेफ्ट हैंड साइड में हमारे पास, सॉरी राइट हैंड साइड में हमारे पास जीरो आएगा। लेफ्ट हैंड साइड देखिए, ये लेफ्ट हैंड साइड हमारे पास t की power three plus one is equals to zero के बराबर हो गई, तो ये t की पावर थ्री प्लस वन हमारे पास किसके बराबर हो गया, जीरो के बराबर। इसके बाद यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सॉल्व करता हूँ मैं, सॉरी यहाँ पर सॉल्व करते हैं, ये हमारे पास t की पावर थ्री प्लस वन ये बराबर है जीरो के, और यहाँ पर आइए t किसके बराबर है, एक्स स्क्वायर के बराबर है, तो t को रिप्लेस कर देते हैं एक्स स्क्वायर से और उसकी पावर कितनी है थ्री प्लस वन बराबर जीरो। अब बेस एंड एक्सपोनेंट का रूल है a की power m bracket power n ये बराबर होता है a की पावर m इंटू एन। तो अगर मैं इस रूल का यूज करता हूँ तो ये टू थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो हमारे पास आएगा x की पावर सिक्स प्लस वन बराबर जीरो। तो ध्यान से देखिए x power six plus one ये जीरो के बराबर आ गया। तो अगर x power six plus one zero के बराबर है तो अब हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है। X पावर सिक्स ये पूरी की पूरी वैल्यू क्या हो गई, जीरो हो गई ये पूरी वैल्यू, ये पूरी की पूरी वैल्यू क्या हो गई, ये भी जीरो हो गई पूरी की पूरी वैल्यू। तो जीरो अगर x पावर एटी फोर से मल्टीप्लाई होगा तो ये पूरा जीरो हो जाएगा, ऐसे ये भी पूरा जीरो हो जाएगा, तो हमारे पास क्या बच जाएगा, ओनली वन। तो इस एक्सप्रेशन का आंसर कितना आ जाएगा स्टूडेंट्स, वन। तो ये हमारा फाइनल आंसर होगा। आई होप स्टूडेंट्स आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दो। तो मिलते हैं अगली नई वीडियो में एक और नए सवाल के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Bye bye.